Hello everyone, welcome back in our channel. प्यारे बच्चों, आप सभी का स्वागत है। तो आज की इस वीडियो में जैसे मैंने बोला था, क्लास नाइन्थ का जो Exercise - 1.4 का क्वेश्चन नंबर 4 है, जो रिप्रेजेंटेशन ऑफ number line वाला जो क्वेश्चन था, उसके अलग सेपरेट वीडियो हम आपको प्रोवाइड कराएंगे। तो ये वही क्वेश्चन आज हम यहाँ पे आपको कंप्लीट कराने जा रहे हैं। तो देखिए किस तरीके से इसको number line पे रिप्रेजेंट किया जाएगा, तो ध्यान से मेरी बातों को समझिएगा। तो करना क्या, सबसे पहला स्टेप प्यारे बच्चों क्या है, क्वेश्चन में आपको नंबर दे रखा है अंडर रूट 9.3। तो सबसे पहले आपको एक काम करना है, ए से बी एक लाइन खींचनी है जिसकी आपकी लेंथ 9.3 रहेगी। कितनी रहेगी? 9.3 यूनिट आपका रहेगा। ओके, यहाँ तक कोई डाउट नहीं होगा और होना भी आपका नहीं चाहिए। अब फिर क्या करना है आपको, बी पॉइंट से लेके सी तक 1 यूनिट का आपको आगे लाइन एक्सटेंड कर देना है। बी से सी 1 मीटर आगे आप बढ़ा दीजिए, 1 सेंटीमीटर। ओके, और 9.3 सेंटीमीटर का ए टू बी खींचा, फिर बी से सी हमने 1 का खींचा। यानी कि अगर ये ओवरऑल हम लाइन की बात करें, जो कंप्लीट जो लाइन हमारी ए से सी के लिए हो रही है वो हमारी हो रही है कितने का, 10.3 का। कितना हो रहा है, 10.3 का। कंप्लीट लाइन हमारी कितने की हो रही है अब, 10.3 की, क्योंकि ए से बी हमारा 9.3 है, बी से सी हमने एक मीट एक सेंटीमीटर आगे बढ़ाया, यानी कि 10.3 कंप्लीट लाइन हो गई। बस ये काम आपको करना है। अगर कोई भी नंबर, जैसे यहाँ पे 6.5 भी आपका हो सकता है, उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। सबसे पहले उतना खींचिए, फिर उसके बाद एक आगे आप बढ़ा दीजिए। फिर क्या करना है, इस लाइन का आपको वाई सेक्टर खींचना है, यानी कि इसको हाफ करना है। तो हाफ कैसे करेंगे, कंपास का आप यूज़ करिएगा। हाफ से ज़्यादा इस लाइन का ले लीजिए, हाफ से ज़्यादा ले लीजिए और, और आप आर्क लगा दीजिएगा, एक आर्क ए और एक आर्क आपका नीचे की तरफ जाएगा। सिमिलर बी से सी के, सी बी से लगाइए एक आर्क, सी से, ठीक है, ए से लगाएंगे और आप सी से लगाएंगे, तो आपको देखने को मिलेगा इसके जो पॉइंट है वो कट कहाँ पर हो रहे हैं। आप स्केल से इसको मिला लीजिएगा। तो हमारी ये लाइन वाइसेक्ट हो गई। किस पॉइंट पे वाइसेक्ट आपकी हुई है, ये लाइन आपकी वाइसेक्ट हुई है इस पॉइंट पे, इसको नेम दे देंगे ओ। ओके, नाउ अब क्या करना है, अब आपको इसी पॉइंट से आपको यहाँ पे हाफ सेमी सर्कल ड्रॉ करना है कुछ इस तरीके से, जो सी से होता हुआ आपका जाएगा। ठीक है, ओके, यहाँ तक सब कुछ क्लियर हो गया होगा। हमने क्या किया, पहला स्टेप आपका क्या है प्यारे बच्चों, ए से बी ड्रॉ करना है 9.3, फिर बी से सी एक सेंटीमीटर आगे बढ़ा देना, यानी कि पूरी लाइन 10.3 का हो गया। फिर ए, ए सी का हम हाफ करेंगे जिससे हमें एक सेंटर मिलेगा ओ, और ओ को रेडियस मानते हो, ओ से ए को रेडियस मानते हो, कंपास से हमने हाफ सेमी सर्कल ड्रॉ कर लिया। ठीक है, जो पॉइंट हमने वी लिया है, जो पॉइंट हमने वी लिया है, बी से 90 डिग्री का एक आप एंगल यहाँ पे ड्रॉ करेंगे। आप अपनी स्केल का यूज़ कर सकते हो। यहाँ से हम 90 डिग्री का एंगल ड्रॉ करेंगे जो कि हाफ सेमी सर्कल को कट करेगा।
ये हमने 90 डिग्री का यहाँ से परपेंडिकुलर ड्रॉ कर लिया, जो कि इस सेमी सर्कल को हमने लिख लिया पॉइंट डी पे ये कट कर रहा है, ठीक है। अब फिर क्या करना है, आपको कंपास का यूज़ यहाँ से करना है। अब कंपास का आपको यूज़ करना है यहाँ से, ओके। फिर आपको ये डॉट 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 लाइन करती हुई लेके जानी है और जहाँ पर भी ये number line को कट करेगा वही आपका रिप्रेजेंटेशन होगा अंडर रूट 9.3 का, ओके, number line पे। इस number line को आप आगे एक्सटेंड यहाँ से कर लीजिएगा आगे। अब ये जो पॉइंट है वो आपका अंडर रूट 9.3 का, इस पॉइंट को हम ई नेम भी यहाँ पे दे सकते हैं। तो ये हमारा कंप्लीट यहाँ पे सॉल्यूशन हो गया। उम्मीद है आपको ये जो रिप्रेजेंटेशन ऑफ 9.3 का आपको समझ आ गया होगा। पहला स्टेप क्या था, जल्दी से एक बार रिवाइज करते हैं। ए सी बी ड्रॉ करना है, 9.3 1 आगे बढ़ा देना, यानी कि 10.3 पूरा हो जाएगा। फिर ए सी का हाफ करना है, यानी कि ओ पॉइंट मिलेगा। ओ से सेंटर मानते हुए ओ ए रेडियस का हमने हाफ सर्कल ड्रॉ किया, ओके। फिर हमने इस बी पॉइंट से हमने परपेंडिकुलर ड्रॉ किया जो कि इस हाफ सेमी सर्कल को डी पे कट कर रहा है। डी से बी डी को हमने रेडियस मानते हुए हमने एक number line पे ये ऐसे आर्क लगाए, जहाँ पर ये भी कट करेगा वही आपका अंडर रूट 9.3 आपका रिप्रेजेंटेशन आपका number line पे हो जाएगा। तो इस तरीके से आप इसका कंस्ट्रक्शन आप लिख सकते हो और उम्मीद है आपको ये सॉल्यूशन आपको समझ आ गया होगा। तो चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में एक और नई एक्सरसाइज के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद। Take care and wait for the next video.